Hi friends, welcome back to my channel. मैं निमिषा। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए आज के वीडियो की तरफ हम चलते हैं।
तो आज मैं मसाला लच्छा पराठे की वीडियो लेके आई हूँ। तो बच्चों को लंच बॉक्स में या तो फिर सुबह के ब्रेकफास्ट में भी आप बना सकते हैं। दही के साथ, चाय के साथ सर्व कीजिएगा तो एकदम बढ़िया लगता है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाना है। तो सबसे पहले तो मैंने अपने नॉर्मल जैसे चपाती के लिए आटा गूंदते हैं ना, उसी तरह से आटा गूंद के ले लिया था मैंने। और जो उसके बाद में दस से पंद्रह मिनट के रख लेंगे, उसके बाद में हम बनाएंगे। तो जैसे हम चपाती के लिए लोई लेते हैं उसे थोड़ा ज़्यादा लेंगे ताकि हम पराठा बना रहे हैं इसके लिए। और एक चपाती इस तरह से हम बेल लेते हैं। उसके बाद में उसके अंदर घी ऐड करेंगे। घी भी डालिएगा ताकि एकदम खस्ता बने। और उसके बाद में हम इसके अंदर गरम मसाला ऐड कर लेंगे। और उसके बाद में हम इसके अंदर चाट मसाला ऐड कर लेते हैं और अजवाइन ऐड करेंगे और कसूरी मेथी ऐड कर लेंगे और लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। जितना आपको तीखा खाना पसंद है उसके अकॉर्डिंग, आपका बच्चा जितना खाता है उसके अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। इस तरह से हम फैला लेंगे और इसके ऊपर से हमें हरा धनिया बारीक चॉप किया हो उसे भी इसके अंदर ऐड कर लेते हैं। और उसके बाद में हमें इसको इस तरह से रोल करते करते प्रेस करते जाएंगे, दबा के सेट कर लेंगे एक बारी। और इसे पूरे अच्छे से एक बारी प्रेस कर लीजिएगा और इस तरह से रोल कर लेंगे हम। और इसके ऊपर से सूखा आटा हम डालेंगे और इसे हमें बेल लेंगे। हल्के हाथ से बेलिएगा ताकि एकदम फोर्स करके बेलना नहीं है, ताकि हमारा जब ये सेक के आएगा तभी ये इसका लेयर नहीं तो अलग नहीं होगा। इसके लिए हमें बहुत प्रेस दबा के नहीं बेलना है, हल्के हल्के हाथ से ही बेलना है। तो इस तरह से मैंने एक पराठा बेल लिया है। तो अब सेक लेते हैं। तो एक तवा मैंने गरम करने रख लिया है, उसके अंदर हम घी ऐड कर लेते हैं और उसके बाद में हम इसको पराठा को उसके ऊपर रख लेंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे सेकने देंगे। तो घी आप जो भी तेल या घी डालना चाहते हैं वो डालिएगा। घी डालेंगे तब एकदम खस्ता बनेगा, तो इसीलिए मैंने घी डाला है। तो इस तरह से एक पलट के दूसरी साइड भी हम घी डाल देंगे और उसके बाद में अलट पलट करके एकदम से अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए तब तक हम इसे सेक लेते हैं। तो आप देख सकते हैं एकदम कैसे लेयर एकदम अलग अलग अभी से ही हो गया है। एकदम से अच्छे से सेक के आएगा तो एकदम से लेयर सारे एकदम अलग अलग हो जाएंगे वो। तो एकदम बढ़िया हमारा क्रिस्पी जब तक ना हो तब तक हम इसे पका लेते हैं। तब देख सकते हैं हमारा एक पराठा रेडी हो चुका है। तो सारे लेयर्स एकदम अलग अलग हो चुके हैं। तो इसी तरह से हम दूसरा भी बेल लेते हैं। अब देख ले, बता एक बार और बता देती हूँ मैं आपको। तो इस तरह से हम घी डाल देंगे और उसके ऊपर हम गरम मसाला ऐड कर लेते हैं, चाट मसाला ऐड कर लेंगे और थोड़ी सी अजवाइन ऐड करेंगे और उसके बाद में हम कसूरी मेथी ऐड कर लेते हैं और इसके लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। इन सारी चीज़ को एक बार ही मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद में इसे इस तरह से फैला लेना है और उसे फिर से हमें कस इसके ऊपर सॉरी हरा धनिया ऐड करेंगे और इसे मीडियम थिकनेस से हमें इसे बेल लेना है। इसी तरह से सारे पराठा हम रेडी कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप आगे भी कौन कौन से वीडियोस देखना चाहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं आपके लिए आप सभी के लिए वीडियोस लेके आती रहूँगी और जितना हो सके फुल वीडियोस देख के मुझे सपोर्ट कीजिएगा। आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और जो भी नए नए फ्रेंड्स जुड़े अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करना ना भूलें तो ही मैं नई नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेगी। तो आप देख सकते हैं बातों बातों में मैंने एक पराठा और मैंने बेल लिया है, तब इसे भी हम सेक लेते हैं। फिर से ये घर पे आप ज़रूर ट्राई करके देखना, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसमें हम घी ऐड कर लेते हैं। तो इसे फिर से हम इस तरह से सेक लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे कीजिएगा। तो एक साइड हो जाए पलट के दूसरी साइड भी हम पका लेंगे। इसी तरह से हमें फॉलो करना है सारी चीज़ें। तो इस तरह से अलट पलट करके जब तक खस्ता ना हो जाए तब तक हमें पका लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे करना है, ध्यान रखिएगा, हाई फ्लेम पे रख के जलाना नहीं है। इस तरह से हमारा मसाला सॉरी हमारा मसाला पराठा रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।